In this module, we will discuss systematic collection, especially the importance of systematic collection. Systematic collection जो कि हम म्यूजियम्स के अंदर महफूज रखते हैं, इसकी क्या इम्पोर्टेंस है। सबसे पहले तो कि जो हिस्टोरिक हिस्टोरिकल जो रिकॉर्ड है वो महफूज हो जाता है, ये सेफ हो जाता है। दूसरा, बहुत सारे स्पेसिमेन ऐसे होते हैं जो बहुत रेयर होते हैं। ऐसे जो रेयर स्पेसिमेंट्स होते हैं इसका म्यूजियम के अंदर परमानेंट रिकॉर्ड रखा जाता है ताकि कोई भी रिसर्चर जो है अगर इस रेयर स्पेसिमेन इसके करेक्टर्स की स्टडी करना चाहता है तो वो म्यूजियम के अंदर आके इस स्पेसिमेंट्स के ऊपर स्टडी कर सकता है। अगर वो चाहे तो वो म्यूजियम क्यूरेटर से बोरो भी कर सकता है। इसी तरीके से बहुत सारे स्पेसिमेन ऐसे होते हैं जो जियोग्राफिकली ऐसे इलाकों के अंदर मौजूद होते हैं जहां पे किसी आम स्टूडेंट का या आम रिसर्चर का पहुंचना मुमकिन नहीं होता। अगर म्यूजियम के अंदर वो स्पेसिमेन मौजूद है तो स्टूडेंट या रिसर्चर जो है म्यूजियम क्यूरेटर की मदद से उस स्पेसिमेन की स्टडी कर सकते हैं। इसी तरीके से बहुत सारे स्पेसिमेंस ऐसे होते हैं जो कि एक्सटिंक्ट हो चुके होते हैं। अब ऐसे स्पेसिमेन जो है अगर इसके ऊपर कोई भी पर्सन स्टडी करना चाहता है तो ये स्पेसिमेन क्योंकि अब अवेलेबल नहीं है, अगर इसको कहीं से कलेक्ट करना चाहता है कोई भी पर्सन तो इसकी कलेक्शन अवेलेबल नहीं हो सकती क्योंकि ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। लेकिन क्योंकि इसका परमानेंट रिकॉर्ड म्यूजियम्स के अंदर मौजूद है तो कोई भी जो रिसर्चर है वो म्यूजियम के अंदर इस स्पेसिमेन को तलाश कर सकता है और इसके ऊपर जो भी उसने स्टडी करनी है, इसका किसी भी रेफरेंस से अगर उसने डाटा लेना है तो वो आसानी से ले सकता है। इसी तरीके से जो म्यूजियम्स होते हैं ये किसी भी इलाके का जो रिकॉर्ड होता है, वहाँ का जो फाना है उसको प्रॉपर डॉक्यूमेंट करने में बहुत मददगार साबित होते हैं। म्यूजियम स्पेसिमेन की मदद से अगर कोई भी पर्सन ये वेरीफाई करना चाहता है कि जो कलेक्शन उसने की है क्या उसने उसको प्रॉपर आइडेंटिफाई किया है। फॉर एग्जांपल लिटरेचर के अंदर एक एनिमल का जिक्र है और ये मेंशन है कि इसका जो टाइप स्पेसिमन है वो किसी म्यूजियम के अंदर मौजूद है। एक रिसर्चर अपनी रिसर्च स्टार्ट करता है, वो उस जैसा कोई एनिमल कलेक्ट करता है ये कंफर्म करने के लिए कि क्या ये जो स्पेसिमन इसने कलेक्ट किया है ये जिस स्पेसिमन का जिक्र लिटरेचर के अंदर उसने पढ़ा था उससे मैच करता है या नहीं, तो वो म्यूजियम को अप्रोच कर सकता है, वहाँ से उस स्पेसिमन को देख सकता है और अपना जो स्पेसिमन है अपने स्पेसिमन के करेक्टर उस स्पेसिमन के करेक्टर के साथ मैच करके ये फैसला कर सकता है कि दोनों स्पेसिमन जो है एक ही स्पीशीज से बिलोंग करते हैं या नहीं। इसी तरीके से म्यूजियम के अंदर जो कलेक्शन अवेलेबल होती है उसके साथ दूसरे जो स्पेसिमन्स हैं उसका कंपैरिजन किया जा सकता है। बहुत सारे जो रिसर्चर्स हैं वो कंपैरेटिव स्टडीज़ कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल, एक पार्टिकुलर जीनस के स्पेसिमन किसी म्यूजियम के अंदर मौजूद हैं, एक जो रिसर्चर्स है वो किसी एक और क्लोजली रिलेटेड जीनस के ऊपर काम कर रहा है, तो वो म्यूजियम के स्पेसिमन्स को कंसिडर करके उसके करेक्टर्स को अपने जो जीनस के करेक्टर्स हैं उनके साथ मैच कर सकता है और ये मालूम कर सकता है कि इन दोनों जो क्लोजली रिलेटेड जेनरा हैं इनके अंदर कौन कौन सी सिमिलैरिटीज़ हैं और कौन कौन से करेक्टर्स ऐसे हैं जो दोनों जेनरा के अंदर डिफरेंट है। इसी तरीके से जो म्यूजियम स्पेसिमेंट्स होते हैं, म्यूजियम स्पेसिमन ये स्टूडेंट्स के लिए, रिसर्चर्स के लिए टीचिंग मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि बहुत सारे इदारों के अंदर जो म्यूजियम्स होते हैं वो अटैच्ड होते हैं उस इदारे के साथ, और जब जो रिसर्चर्स हैं या जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने प्रैक्टिकल्स परफॉर्म करते हैं तो स्टूडेंट्स को म्यूजियम के अंदर लाया जाता है, उनको मुख्तलिफ़ किस्म के जो एनिमल्स हैं उनकी जो कलेक्शन म्यूज़ियम के अंदर अवेलेबल होती है वो दिखाई जाती है, उनके जो करेक्टर्स हैं उनके बारे में उनको इंफॉर्मेशन दी जाती है। तो इस तरीके से जो म्यूज़ियम स्पेसिमेंट्स हैं ये टीचिंग और रिसर्च के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। इसी तरीके से जो म्यूज़ियम के अंदर अवेलेबल स्पेसिमेंट्स हैं इसकी बेस के ऊपर जब हम इनके करेक्टर्स की स्टडी करते हैं तो उससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से ऑर्गेनिज्म इसके अंदर ऐसे हैं जो कि आपस में एक दूसरे से रिलेट करते हैं और कौन से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो एक दूसरे से रिलेट नहीं करते।